नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम बात करने वाले हैं हमारी प्लेलिस्ट के ऊपर या पियानो रोल के ऊपर। स्टेप क्या चीज़ है, बीट क्या चीज़ है, बार क्या चीज़ है, ये one by three, one by six, one by two, ये सब क्या होता है, स्टेप और beat one by two, one by four हो जाते हैं, वो क्या चीज़ है, इस पूरी चीज़ को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। मैंने पहले सोच रखा था कि मेरा जो अगला लेक्चर होगा वो वोकल प्रोसेसिंग के ऊपर होगा, लेकिन आज मैं जिम में काफ़ी रैंडम वीडियोस के ऊपर कमेंट्स का रिप्लाई कर रहा था और मैंने देखा कि काफ़ी सारी क्वेरीज इस चीज़ के ऊपर थी। बहुत सारे आप में से स्टूडेंट हैं जिनको ये कन्फ्यूजन है, one by three, one by six, step, bar, ये सब क्या होता है। तो आज के बाद ये कन्फ्यूजन हमेशा के लिए ख़त्म होने वाली है, क्योंकि आज हम इसको एक एक चीज़ आराम से सीखेंगे। Let's start. तो चलिए, ये सॉफ्टवेयर मैंने खोल लिया है। बाय डिफ़ॉल्ट आपके सामने इस तरह से खुलता है, राइट। यहाँ स्टेप है, पहले मैं इसको लाइन, इस तरह से आपके सामने बाय डिफ़ॉल्ट ये खुलता है। यहाँ लाइन लिखा होता है और 140 होता है, सॉन्ग पैटर्न वगैरह, ठीक है, राइट। बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करेंगे, एक एक चीज़ क्या है, कैसे है। सबसे पहले ये जो नंबर हैं एक, दो, तीन, चार, आप साथ साथ कॉपी पेन लेके नोट करें तो अच्छी बात है। ये एक से लेके दो तक जो ये है, ये है मेरा बार, बी ए आर बार। एक बार, दो से लेके तीन तक दूसरा बार, तीन से चार तक तीसरा बार, चौथा बार, पांचवा, छठवां। जैसे हम रैप में कहते हैं ना, I am dropping the bars, तो वो इसकी बात कर रहे होते हैं कि बार्स के अंदर मैं चेंज ओवर करता जा रहा हूँ, और वो चेंज ओवर क्या है जो अभी हम देखेंगे, राइट। मैं यहाँ पर एक बॉक्स रख देता हूँ सिंपली, ये पूरा एक, ये जो लेंथ मैंने यहाँ पर लगाई है रेड ही रख लेते हैं, ये पूरा एक बार है, एक से लेके दो तक, ठीक। अब मैं क्या करने वाला हूं, मैं यहां पर एक कोई हैट ले लेता हूं। चलिए मैंने यहाँ पे हैट ले ली, यहां ले लेते हैं हैट बाहरी, बाद में पियानो रोल भी देखेंगे, ठीक है। अब अगर तो मैं इसको पकड़ के यहां तक करूं तो ये मेरा एक बार है, यानी मेरे एक बार में एक बार ही हैट आती है, एक बार में एक हैट। तो अगर मैं यूं लगाता हूं तो इसका मतलब क्या है, हर एक बार में एक बार ही हैट है, ठीक। अब मैं क्या करता हूं, मैंने इसे खोला, ये पूरा है मेरा एक बार, इसके क्या है आगे एक, ये दूसरा डब्बा, ये तीसरा डब्बा, ये चौथा डब्बा, यानी ये चार जो बड़े-बड़े डब्बे बने हुए हैं, ये क्या चीज़ है, ये है मेरी बीट। एक, दो, तीन, चार। इसको मैं पकड़ता हूं और ये कर देता हूं। एक से लेकर दो तक मेरा पूरा बार था और ये है मेरी एक बीट, ठीक है।
तो अब मैं मान लो मैं इस तरह से अगर रखता हूं एक, दो, तीन, चार, तो यानी कि मेरे एक बार में एक से लेके दो तक मेरा एक बार है, एक बार में मेरी चार बीट आती है। ठीक, अब मैं बात करता हूं अपनी एक ही बीट की। इस बीट को मैंने पकड़ा, पहले क्या था, एक बार में चार बीट आ रही हैं। अब जो इसके अंदर ये एक, दो, तीन, चार, ये चार डब्बे दिख रहे हैं, ये क्या है? ये है स्टेप, जो यहां पर हमारे पास लिखा होता है स्टेप। ये क्या है, मैंने इसे फिर पकड़ा और मैं इसको ले गया छोटा करके यहां। ये मेरा एक स्टेप है, एक स्टेप में एक साउंड आ रही है, अपने आप को ये लूप कर रही है। ठीक है, मैं इसे थोड़ा पीछे कर देता हूं। अब मैंने कहा ये जो एक स्टेप बन गया है इसको मैं हाफ में डिवाइड करना चाहता हूं, तो मैं यहां गया और मैंने कहा ठीक है वन बाय टू स्टेप, इस स्टेप को दो में डिवाइड कर दो। क्लिक किया, ये दो में डिवाइड हो गया, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो, और कितने सारे Steps बन गए, देख रहे हैं आप। ये दो नंबर तक जो है एक बार है, ये पूरी एक बीट है, ये एक स्टेप था और अब स्टेप भी दो हिस्सों में डिवाइड हो गया है, वन बाय टू स्टेप, तो इतने में दो लगा दिए। ये एनिमेशन थोड़ी अजीब सी दिख रही है क्योंकि बहुत तेज हो रहा है। ठीक है, मैंने ये हटाया, मैंने कहा जी ये जो मेरा एक स्टेप है जो मैंने सिलेक्ट किया था इसको फोर में डिवाइड कर दो। ठीक है, वन बाय फोर स्टेप, अब ये चार Steps में हो गया है। ये देखिए एक, दो, तीन, चार। तो आप कितना भी कम कर सकते हैं। मैं इसको वन बाय फोर की जगह मैं कर देता हूँ वन बाय सिक्स, उतना ही एरिया एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब वही जो है वो जो स्टेप है मेरा वो आगे छः हिस्सों में डिवाइड हो गया है, मेरा एक स्टेप। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, इसे मैंने क्लिक किया, Steps हमें पता लग गए हैं, जिसको नहीं पता लगा पीछे करके देख लीजिएगा, बहुत सिंपल था। मैं क्लिक करता हूं, वापस मैं लाइन करता हूं। अब मैंने जब लाइन किया, जिन लोगों का ये काम नहीं कर रहा है उनका ये मैग्नेट देख लेना, यहाँ पर जो बना हुआ है Snap to Grid, वो ग्रीन नहीं होना चाहिए। अगर ग्रीन है क्लिक करके उसे मेन कर लीजिए, तब वो ये चलेगा। ठीक है, मैं एक एक चीज़ बताऊंगा, आगे पीछे करके शुरू में मत करना कि हमारे तो ये काम कर नहीं रहा है, कुछ हिल गया है। जो काम नहीं कर रहा है एंड में सब काम करेगा। वापस मैं इसे ले गया पूरा एक बार तक, एक से लेके दो तक, ये मेरा एक पूरा बार, और इसके अंदर ये एक डब्बा, ये दूसरा डब्बा, ये तीसरा बॉक्स, ये चौथा बॉक्स, ये है मेरी चार Beats. ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, मैं एक बीट पर जाता हूँ। ये यहाँ तक मेरा बार था, एक दो तीन चार, चार Beats है, एक डब्बा दूसरा डब्बा तीसरा डब्बा तीन बीट, और पीछे किया एक डब्बा दूसरा डब्बा दो बीट, ये एक बीट, सिंगल एक बीट। अब इस बीट को मैं डिवाइड करना चाहता हूँ, चार में तो ऑलरेडी हो ही रखी है। मैंने कहा इस बीट को तीन डब्बों में डिवाइड करते हैं, तो यहाँ क्लिक किया, मैंने कहा वन बाय थ्री बीट, और ये देखिए एक दो तीन, ये तीन में डिवाइड हो गई। मैंने कहा इस बीट को वन बाय सिक्स में कन्वर्ट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ये देखिए इसे पकड़ा पीछे कर दिया, छः आ गई। मैंने कहा वन बाय टू में करते हैं, तो उस बीट के दो हिस्से हो गए, राइट। तो हमें बहुत ही इजी तरीके से समझ आ गया है कि मेरा पूरा बार क्या है, एक से लेके दो तक एक बार, उसके अंदर ये चार हिस्से हैं, वो है मेरी चार बीट, और जैसे जैसे हम और कम करते जाते हैं वो होता है मेरा स्टेप। जिसको नहीं पता लगा साथ साथ देखते रहिए, नोट करते रहिए या पीछे करके देख लीजिए। ओके, बहुत सिंपल था। अब आप कहेंगे कि मैं यहाँ पर जब कुछ उठा के लगाता हूँ, चलिए इसकी टेल छोटी है, कई बार क्या होता है ये बिल्कुल लाइन तक नहीं है या कई बार थोड़ा आगे होता है, तो मैं इसे पीछे करता हूँ तो उतना सही तरीके से नहीं होता, क्योंकि स्नैप के हिसाब से होता है, सीधा ही टक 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 यूँ लगता है। ये देखिए कभी आगे निकल गया या पीछे निकल गया। मैंने कहा बिल्कुल लाइन पे होना चाहिए। तो दो तरीके हैं, मैं कैसे करता हूँ, ऑल्ट प्रेस करता हूँ कीबोर्ड पर, ये किया ऑल्ट मैंने प्रेस, प्रेस करके रखा हुआ है, ये देखिए अब कितना स्मूथ यहाँ तक ले आया, माउस छोड़ा, ऑल्ट भी छोड़ दिया, अब ये हर जगह इसी साइज का होगा। बहुत सिंपल। दूसरा तरीका क्या है, अगर ये आगे पीछे है, ये देखिए या पीछे जाता है आगे जाता है, लाइन के ऊपर नहीं आ रहा, यहाँ क्लिक किया और मैंने कर दिया नन, नन किया तो फिर वही चीज़ हो गई। ऑल्ट प्रेस करके या नन क्लिक करके क्या होता है, जो क्वांटाइजेशन है, ये क्वांटाइज करता है ना अपने आप को, टक करके बिल्कुल सही लाइन पे लगा देता है, वो क्वांटाइजेशन, वो Snap to Grid वो ऑफ कर देता है नन करने से। ठीक है, मैंने इसे क्या किया, वापस बंद। अब कई लोगों की प्रॉब्लम क्या होगी, यहाँ प्लेलिस्ट ऑप्शंस के अंदर एक चीज़ है हमारे पास Snap to Grid, ये हरे वाला, बस याद रखिएगा ये ग्रीन बटन ऑन ना हो, ये ग्लोबल है, सबके ऊपर काम करेगा। आपने पियानो रोल खोला तो पियानो रोल के अंदर कुछ लोगों को आज आइडिया होता है कि पियानो रोल के अंदर यहाँ से लेते हैं, है वही चीज़, मेरी Steps आ गई, मेरी बीट आ गई, मेरी पूरी एक बीट आ गई, मेरा पूरा एक बार आ गया, राइट। अगर ये मैं यहाँ से ऑन कर दूंगा वन बाय सिक्स बीट, तो फिर ये यहाँ से चलना शुरू हो जाएगा। वन बाय सिक्स बीट हो गई है। अब मैं यहाँ देखो चेंज कर रहा हूँ, वो चेंज हो ही नहीं रहा। कुछ भी चेंज कर रहा हूँ वो चेंज हो ही नहीं रहा, क्योंकि इसका जो कंट्रोल है वो इसने ले लिया। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसको कभी छेड़ता ही नहीं। मैं इसे क्लिक करता हूँ और हमेशा मैं रखता हूँ मेन। मेन करने से वो ग्रीन मैग्नेट जो रंग था ऑफ हो गया। अब देखिए यहाँ से चेंज हो गई ग्लोबल वाले से, वन बाय थ्री हो गया, ये ऐसा हो गया, लाइन कर दिया, वापस हो गया। राइट, बहुत सिंपल था। यहाँ पर एक ऑप्शन है हमारे पास बार और बीट। बार पे क्लिक किया तो क्या बना, ये देखिए लाइन सब मिट गई। लाइन पे पहले करते हैं, पहले इस तरह की लाइंस दिख रही थी, मैंने लाइन पे क्लिक किया और मैंने कहा एक बार, तो वो दिखा रहा है बस एक बार। ये तीसरा बार, ये चौथा बार, पांचवा, छठवां। जब आप रेंडर भी करते हैं तो आप देखेंगे जब हम गाना रेंडर करते हैं वहाँ एंड में लिखा आता है 176, 122, 74। वो क्या बताता है, वो बताता है कितने बार का आप गाना रेंडर कर रहे हो। ठीक है, तो उसने पूरा एक डब्बा बना दिया एक बार का। मैंने कहा इस एक बार में जो आपने बिल्कुल खाली बना दिया, बीट कितनी है, ये जो एक इतना है। मैंने कहा देख लेते हैं, यहाँ क्लिक किया, मैंने कहा बीट, चार बीट है, बहुत सिंपल। अब ये चार ही क्यों है, यहाँ आती है हमारी time signature. Time signature music theory का एक अलग पार्ट है। हम टाइम सिग्नेचर कहाँ से चेंज कर सकते हैं? मैं यहाँ गया ऑप्शंस, ऑप्शंस में मैं गया प्रोजेक्ट जर्नल सेटिंग्स, इस पर क्लिक किया, यहाँ पर आए न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, यह है four by four, four by four, ठीक है, एक दो तीन चार। जब मैं इसे क्लिक करता हूँ, तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक। मैंने कहा इतनी ही रहे, एक से लेके दो तक जो मेरे बार में चार आ रही है, बार मेरा वही रहे, लेकिन जो ये चलने का तरीका है, इस बार की जो डिवीजन है वो चेंज हो जाए, न्यूमरेटर जो ऊपर की है चेंज रहे, नीचे वाला वैसा ही रहे। ठीक है, तो मैंने इसे कर दिया थ्री। ध्यान से देखिएगा, फोर बाय फोर, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो, ऐसे चल रहा है। देखना इतने ही, एक से लेके दो के बीच में वो तीन रह जाएंगे। एक से लेके दो के बीच में अब सिर्फ तीन है, एक दो तीन, बार खत्म। दूसरा बार एक दो तीन, आप देख रहे हैं, मैंने फिर हटाया, मैंने चेंज किया फाइव। अब मेरा एक बार के अंदर पांच आ गए हैं, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। और ये सुनता कैसे है, जो टक की साउंड है उसे ध्यान देखना। पहला टक हमें बताता है ट्रांजिएंट, मेरे बार का स्टार्ट टक टुक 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 टक टुक टुक टुक, थोड़ी सी ना अलग उसकी पिच में वेरिएशन है या साउंड में वेरिएशन है, हल्की सी है। तो ये देखिए जब मैंने इसे कर दिया तीन, सुन के ही पता लग जाएगा, धिन तत तत धिन तत तत।
जी तो ये गाना है धना तना तरेरा तरा तारे तारा तरारा धिन चक चक धिन चक चक। और मैंने किया, चलिए पाँच किया था, पाँच देख लेते हैं। अब ये साउंड कैसे करेगा? एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। ये देखिए मैं इसके अंदर हैट लगाता हूँ तो इसकी ताल ही चेंज हो जाती है। मैंने वापस पे क्लिक किया और वापस जैसा है फोर बाय फोर कर दिया। अब four by four by default क्यों है? Ableton, Cubase, Pro Tools, Nuendo, Bitwig, FL studio, Logic Pro, सब में बाय डिफॉल्ट आपको मिलेगा फोर बाय फोर। रीजन, दुनिया के 90 से पचानवे प्रतिशत जो गाने हैं उनका time signature four by four ही होता है। ये जो टाइम बेस लिखा हुआ है ये हमारी टाइम सिग्नेचर से रिलेटेड चीज़ नहीं है, ये यहाँ की एनिमेशन से रिलेटेड चीज़ है। मतलब मैं कितना इसे जूम कर सकता हूँ। अगर आपके ग्राफिक्स स्ट्रांग है तो आप इसको 960 पे भी रख सकते हैं, लेकिन आपका कंप्यूटर लोड उतना ना ले तो आप 96 रखें, इतना ही जूम। ये सिर्फ जूम वाली चीज़ है, ये हमारी म्यूज़िक थ्योरी का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो ये था time signature, one by three, one by two, line वगैरह ये सब क्या है ये हमको क्लियरली समझ आ गया है। साथ साथ साउंड रख के, कोई किक रख के, कोई स्नेयर रख कर प्रैक्टिस करते रहिएगा। अब मैं एक बेसिक सी आपको रिदम बना के दिखाता हूँ। ये मैंने रखा फोर बाई फोर पे भी अभी चल रहे हैं, 140 को चलिए 130 कुछ 126 कर लेते हैं, थोड़ा इजीली समझ आएगा। एक टक टक और टक, मैं एक बार के अंदर ये बना रहा हूँ। ये मुझे कैसे इतनी जल्दी रखा, प्रैक्टिस हो रखी है, आपकी भी होनी चाहिए। एक यहाँ रख दिया, एक यहाँ रख दिया, चलिए ठीक है। बीट बनी धुम तो पक धुम धुम टक। अब ये चार दिख रहे हैं, ठीक है। मैंने हैट ली, अब ये कह रहा है अत त त अत त त, ठीक है। मैं कुछ चेंज करना इसमें चाहता हूँ। त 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 त, तो मैं क्या कर रहा हूँ, ढुम त त धुम त त त त त त त त, एक दो तीन एक दो तीन। तो वो जो मैं बोल रहा हूँ त त त त त त, तो ये किस तरह से आएगा? ये जो चार में डिवाइड है मेरी एक बीट, ये तीन में डिवाइड करनी पड़ेगी मुझे, तीन Steps में। कैसे? पहले मैंने यहाँ रखा त त त त, ये दो लगा दिए, और मैंने फिर क्या किया, इस इतने से डब्बे को याद रखिएगा। चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये चार में है, ठीक है। मेरी एक बीट है, ये एक बीट चार हिस्सों में डिवाइड है। मैं इस बीट को तीन हिस्सों में डिवाइड करना चाहता हूँ, वन बाय थ्री हो गया। तो ये पकड़ा एक दो तीन और फिर एक दो तीन, वापस लाइन कर दिया। अब ये क्या करेगा, धुम त त त त त त त त त त।
अब मैं चाहता त पता त त त तर त तर त यहाँ चाहिए मुझे तर त तो वापस क्या होगा, ये पकड़ा, यहाँ रखा, यहाँ रखा, त त त त त। अब ये तर चाहिए तो इतना हिस्सा, सिर्फ इतना हिस्सा जो मेरा है, मेरा स्टेप चेंज करूंगा मैं। स्टेप को किया मैंने फोर में डिवाइड, ऑल्ट प्रेस किया, एक दो तीन चार, वापस कर दिया लाइन। अब ये करेगा तर तत, ये देखिएगा मैं अकेला हैट ऑन कर रहा हूं। Yeah, I, they, next level, check, uh. आप देख रहे हैं कितनी अच्छी वेरिएशन आ रही है। तो मैं अपने टाइम सिग्नेचर्स के साथ खेलूं, मैं इन ग्रिड्स के साथ खेलूं, स्नैप्स के साथ खेलूं, ये नहीं है कि बस हैट ले ली और टक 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 टक। आजकल वो रैप चल रहे हैं ना, मैं तेनू सी के हा, मैनू ना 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 ना, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, वो बड़ा बोर लगता है क्योंकि एक ही तरह की चीज़ चल रही होती है। वो और बात है, चलिए पेड प्रमोशन से आप जितने मर्जी भी उसे खींच सकते हैं। तो मेन क्या है, आप चाहे रैप कर रहे हैं, चाहे म्यूजिक प्रोडक्शन कर रहे हैं, कोई भी गाना कर रहे हैं, आपकी रिदम में चेंज होना चाहिए। रैप की फुल फॉर्म ही क्या है, रिदम एंड पोएट्री। यहाँ सिर्फ हम रैप की बात नहीं कर रहे हैं, हम रिदम की बात कर रहे हैं। देखिए कितनी वेरिएशन आती है। अगर मैंने ये ऑफ रख के अगर मैं सिर्फ यूं रखता जैसे पहले था, या फिर क्या किया, चलिए शुरू के एक एक ऑफ कर भी देते हैं, ठीक है, कि बड़ी क्रिएटिविटी होगी जी, ठीक है, बहुत अच्छी है। इसकी जगह ये वाली सुनिए क्या करती है। फिर मैंने क्या किया, इसे पकड़ा, सबको सिलेक्ट किया, शिफ्ट प्रेस किया, शिफ्ट प्रेस करने से पूरा आया, कॉपी पेस्ट यहाँ रख दिया, और मैंने क्या किया, इनको हटाया, इसको कंट्रोल शिफ्ट यहाँ रख दिया। अब ये करेगा तर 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 यूं करेगा, देखना है ना, वेरिएशन आ रही है। तो वेरिएशन के साथ खेलिए, रिदम के साथ खेलिए। इस लेक्चर के बाद ज़िंदगी में आपकी ये जो लाइंस के साथ खेलने की चीज़ है, ये जो सिग्नेचर्स के साथ खेलने की चीज़ है, ये कन्फ्यूजन हमेशा के लिए दूर हो जानी चाहिए। मेरा स्पॉटिफाई है, स्पॉटिफाई पे आप Dev Next Level लिखेंगे, वेरीफाइड आर्टिस्ट हूँ, वहाँ पर दिख जाएगा, मेरे बहुत सारे गाने आ जाएंगे। स्पॉटिफाई पे ज़रूर सुनिए कीजिए, ठीक है। ये मेरा YouTube है, YouTube dot com slash Dev next level. वाह, बत्तीस हज़ार सब्सक्राइबर हो गए हैं और अभी कल ही मैंने लेक्चर डाला था थ्री एक्स ऑसिलेटर से एक बहुत ज़बरदस्त किक किस तरह से डिज़ाइन करें, और भी बहुत सारे लेक्चर्स आते रहते हैं। ये मेरा Facebook है, Facebook dot com slash Dev next level, इस पेज को ज़रूर लाइक कीजिए। मेरा Instagram, Instagram dot com slash Dev next level, मेरे सारे के सारे अपडेट्स यहीं पर आते हैं। मेरी स्टोरीज रेगुलरली चेक करते रहा करिए। मेरी, अ, कहाँ पर इंटरव्यू है, कहाँ पर मैं, मेरे जिम क्या है, मेरे सेशंस हो गए, मेरे रिकॉर्डिंग सेशन हो गए, और भी बहुत सारी चीज़ें मैं इस पर बताता रहता हूँ। Soundcloud dot com slash Dev next level मेरी सारी साउंड्स आप यहाँ जाकर सुन सकते हैं। And click on the join button, सो दैट आपको एक्स्ट्रा पर्क्स मिले, एक्स्ट्रा पोस्ट वगैरह मैं काफ़ी कम्युनिटी टैब में शेयर कर रहा हूँ जो सिर्फ मेंबर्स को ही नजर आती है। So click on the join button to support the channel. मिलते हैं किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Dev next level.